Hello guys, welcome back to my channel Mummy Da Dhaba.
आज मैं बनाने जा रही हूँ आटे का खस्ता निमकी।
ना बेलने की झंझट और ना काटने की टेंशन। चलिए तो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
निमकी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा 240 ग्राम लिया है, जिससे आप रोज़ रोटी बनाती हैं। आटा को प्याले में डाल दें। दो बड़ा चम्मच तेल डाल दें। आधी चमची नमक मिला लें। एक चौथाई चमची मंगरेला। अब इन सभी चीज़ों को अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लें।
सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को गूंध लें। आटे को हमें थोड़ा टाइट गूंधना है। जिस तरह आप मठरी बनाने के लिए आटा गूंदती हैं, बस वैसे ही आटा गूंध लें। यहाँ पे मैंने आटे को थोड़ा सा टाइट गूंद कर रेडी कर लिया है। आटा गूंदने के लिए मैंने इस कप से एक कप पानी लिया था, इसमें से दो चम्मच के करीब बच गया है। चलिए अब हम आटे का निमकी बना लेते हैं। आटे में से एक छोटा सा पोर्शन लें और इस तरह से कांटे के ऊपर रखकर हल्का सा प्रेशर देते हुए नीचे ले आएं। बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। मैं इसे आपको थोड़ा पास से दिखाती हूँ। इस तरह आप आटे को कांटे के ऊपर रखें और हल्का सा प्रेशर देते हुए नीचे ले आएं उंगली से। इस तरह से आप कुछ नए डिज़ाइन की निमकी बना सकती हैं। इसी तरह से हम सारी निमकी को बनाकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने पूरे निमकी को बनाकर रेडी कर लिया है। आप देख सकती हैं कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा निमकी। चलिए तो अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए फ्लेम को ऑन कर लें और कढ़ाई को गर्म होने दें। कढ़ाई के गर्म होने पर इसमें तेल डाल दें और तेल को गर्म होने दें। तेल गर्म होने के बाद फ्लेम को मीडियम कर लें। थोड़ा थोड़ा निमकी डालकर इसे फ्राई कर लें। इतने निमकी को हम तीन बैच में करके तलेंगे। हल्के हाथों से निमकी को तेल में फैला दें। निमकी को उलट पुलट करते हुए लाइट ब्राउन कर लें। दो तीन मिनट में निमकी लाइट ब्राउन हो जाएगा तो आप इसे निकाल लें। आप देख सकती हैं निमकी को इसी तरह का फ्राई करना है।
इसी तरह से हम सभी निमकी को फ्राई कर लेंगे। देखा ना आपने कितनी आसानी से निमकी बनकर रेडी हो गई। ना आपको बेलना पड़ा और ना ही काटना पड़ा।
निमकी को ठंडा होने के बाद आप इसे एयर टाइट कंटेनर में रख लें। इसे आप पंद्रह दिनों तक खा सकते हैं।
आपको हमारे गेहूं के आटे की निमकी की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एकदम ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Okay, bye.